प्रभु के अदभुत तेज से जगमत कारागार सुध गुध अपनी खोई के सो गए पहेदार प्रभु आपके दर्शन करके हम धन्रेटी और श्रण दर्ण धन्रेटी आप that प्रभु आप सर्व शक्तिमान्व और सर्व ग्याता हैं आपने अधर्मियों के विनाश के लिए ही अफ्तार लिये हैं आपके दर्शन से हम कृतार्थ हुए हाँ भगवन्थ आप धर्म के स्थापना करने के लिए अवतार लेते हैं कि जब जब आपने अवतार लिया है तब तब प्रिठ्वी परसे अत्याचार एं अन्या के समाप्ति हुए है है प्रभु आपका ये रूम मन को हरने वाला है किन्तु किन्तु आप इसे छेपा लिजे क्योंकि जैसे ही मेरे भाई कंश को ये पता चलेगा जब आप दोनों का पहला जन्म हुआ था देवकी आपका नाम प्रस्थी तथा वचुदेव सुथपा नाम के प्रजा पती थी जब धम्मा ने तुम दोनों को संतान उत्पन करने की आज्या दी प्रसन होकर मैंने तुम दोनों से वर्दान मागने को कहा हमें आप जैसा पुत्र हो प्रभू मेरी माया से मोहित होकर आप दोनोंने मुझसे मोक्षना मांगकर मेरे जैसा पुत्र मांग परन्तु मेरे जैसा दूसरा कोई संभव नहीं इसलिए मेरे मैं आप दोनों का पुत्र हुआ और प्रशनी गर्व के नाम से विख्यात हुआ फिर दूसरे जन में आप दोनों अदीदी वह कश्यप हुए और उस जन में मैं उपेंद्र नाम से आप दोनों का पुत्र हुआ लंबाई में कम होने के कारण मुझे वामन श्री कहा जाता था और अब आपके इस तीसरे जन में भी मैं आपका पुत्र हुआ हूँ हम कृतार्थ हुए प्रभू हम कृतार्थ हुए हम कृतार्थ हुए हम कृतार्थ हम कृतार्थ हम रहाय हम क्षुत्र हुए हम कृतार्थ हम छ्री, छ्री श्री हुआ हम जची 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 जचा वाली जवाली जची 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 इस बालक को लेकर कंज के पास तो नहीं जा रहे हैं नहीं देविन्द बस देव इस सभाइ मोहित होने की अवस्था में हैं ये तो इश्वरी प्रेणा से चल रहे हैं इन्हें तो स्वयम नहीं पता कि ये कहां चले जा रहे हैं कि इंद्र देव आपको तो ज्यात होगा गोकुल में शोदा माता के गर्व से प्रभु की योग माया उतरित हुई है कि अवस्या आपको वैओ कि अवस्था बाद होगारा में है कि देखा देवराज आपने प्रभू का कार बिना विग्न पूरा हो रहा है पसुदेव जी किनारे पर ही थे इसी लिए यमुना जी प्रभू से मिलने दोड़ी चली आ रही है आहा जय हो जय हो प्रभू आपकी जय हो प्रभू आपकी जय हो जय हो आपकी मिलने प्रभू प्रभू अर यह जिए बाजती आपकी जय हो विए झाली का किकी जर जिए गल्सीं ठाब你說ऻ से मिलने विए कर दो कर जो काना जी को ले चले सर पे वासु देव काना जी को ले चले सर पे वासु देव लहर लहर लहराए या मोना लहर लहर लहराए या मोना रिम जिम पैसे में अमने आप अमने आप आप अधा आप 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 अधा अधाए आप अधाए औरे बालक का जन्म हो गया मुझे शीग रही महाराज को खबर कर दीनी चाहिए नहीं नहीं ऐसा मत करो ऐसा मत करो मेरा बच्छा मुझसे मत चीलो खंज बया को कुछ मत बतो हम विवश हैं यदि मैंने महाराज को खबर नहीं दी तो वो मेरा ही बत कर देंगे आप इसे रोकते क्यों नहीं कुछ समझाईए इसको कुछ समझाईए है हराज अधू जए थे खंड़ में आप गी खंड़्या में वे सकेम्टो कर बच्छाई प्रूर्टो कुछ समझाईए लिए थे दार्स्टेश आइसेंगे बतों कि तो अदेशित मैं कब से प्रतिक्षा कर रहा था इस दिन की कोच चुना ही संदा जाता मैं कैश नहीं कोच चुना ही अब मेरे और हम्रत्यों के बीच वो इबादा नहीं बन सकता स्वामी मेरे पास तो सुनिये स्वामी नहीं बिगा इस तो कन्या है कम से कब इसके साथ तो कुरूटा ना कीजिए कन्या हाँ प्रया यह तो आपके बीटी समाल है अलाय आपकर क्या में जाने दी अब तो आपने हमारी संतानों को हत्ता दे दी कम से कम इस कन्या को तो छोड़ दीजिए मेरे लिए इसका कोई अर्थ नहीं कि यह भालक है यह बाली का मैं केवल इतना जानता हूँ कि तुमारी आठवी संतान मेरे मृत्यू का कारण बनने वाली है इसलिए तुमारी प्रतेख संतान को मैं मृत्यू दूँगा मैं विष्णु के हर शर्यंत्र को विफल कर दूँगा यह विष्णु मुझे भ्रमित करना चाहता है पहले तुमारे साथवे गर्ब को नश्टिया अब यह आठवी संतान गंड्या परंतु मैं मैं भ्रमित होने वाला नहीं मुझे शमा करना कन्या परंतु मैं विवश्णु कंस्य भली भाती जानता है किसे इस्त्री की हत्या करना भोर अपराद परंतु मैं क्या करूं तुम मेरी और मेरे अम्रत्व के बीच एक बहुत बड़ी बादा बनकर चन्मी हो तो चन्म लेता है उसके मृत्यों तो निश्ट है इसे लिए आज और इसी समय मुझे अपने मारगे के सबसे बड़ी बादा को म्रत्यों देना पड़ रहा है म्रत्यों मुझे मारने का प्रयास करना तेरी मूर्खता थी तुझे मारने वाला तो किसी अन्य स्थान पर जन्म ले चुका है हे नराधम, तेरी मृत्यु जन्म ले चुकी है नहाई कानुस, तुम्हारी जैसे पापियों के दुखी संसार के दुखों को अब मैं दूर करूँगी और पृत्वी पर अनेक अनेक स्थानों पर निवास करूँगी और अपने भक्तों का मार्ग दर्शन करती रहूँगी पर गवास करूँगी झाल